गाइस, KALKI 2898 AD movie को लेकर के ना बहुत ही गजब का न्यूज मुझे देखने को मिला है टाइम्स ऑफ इंडिया में। आप लोगों को याद है एनिमेटेड प्रीलोड इस फिल्म का रिलीज होने वाली है और इसे लेकर के हम क्या सोच रहे थे। देखो, इतना तो तय था कि एक ओटीटी प्लेटफॉर्म में इसको रिलीज किया जाएगा और हम लोग सोच रहे थे कि ये कुछ चार पाँच मिनट तक का एक वीडियो क्लिप होने वाली है, ओके, जिसमें हमें KALKI 2898 AD movie की स्टोरी को समझने के लिए, प्लॉट को समझने के लिए, कहानी के साथ आगे जाने के लिए मदद होगी। ओके, कुछ इस तरह का अपडेट हमें देखने को मिला था। लेकिन गाइस अभी टाइम्स ऑफ इंडिया में इसे लेकर के जो अपडेट देखने को मिली है, भाई मैं तो सोच रहा हूं कि ये एनिमेटेड पीरियड में जो दिखाने वाले हैं उसे लेकर के एक फिल्म बना सकते थे ये लोग। बताया जा रहा है कि 20 से 25 मिनट की मतलब लेंथी एक एक एपिसोड होने वाली है और चार चार एपिसोड होने वाली है। चार एपिसोड की एनिमेटेड प्रीलोड और हर एक एपिसोड का ड्यूरेशन होगा 20 से 25 मिनट। मतलब भाई एक फिल्म का ड्यूरेशन तकरीबन दो घंटे। <laughs> क्या इसमें कोई सच्चाई हो सकती है? टाइम्स ऑफ इंडिया में ये आर्टिकल मुझे देखने को मिला है, एक्चुअली में देखने को मिला है। कहीं भी तो ये बात छिड़ी होगी, नहीं तो टाइम्स ऑफ इंडिया क्यों ही छोड़ेगा। ओके, और वैसे भी जब ओटीटी प्लेटफॉर्म की बात होती है कि किसी एक ओटीटी प्लेटफॉर्म में इसकी भी राइट्स का डील हो रहा है और इसका भी प्री रिलीज बिजनेस हो रही है, ये मतलब ये जो एनिमेटेड प्रीलोड है और ओटीटी पे स्ट्रीमिंग होगी, ये चार से पांच मिनट तक की एक वीडियो को ओटीटी पे क्यों छोड़ेंगे वाला है। तो इन सारी चीजों को जब मिलाते हैं तो भाई हो भी सकता है। तो यहाँ पे सवाल ये उठता है कि भाई इतनी बड़ी मतलब एक वेब सीरीज पहले हमें देखने को मिलेगा, मतलब देखना पड़ेगा, एक्चुअली में देखना पड़ेगा, उसके बाद हमें KALKI 2898 AD movie समझ में आएगी। ओ भाई <laughs> देखो, मैं यहाँ पे एक चीज आपको कहना चाहूंगा, अगर इस तरह की प्लानिंग है, ऐसा है, तो गाइस फिल्म में ऐसा क्या है जो हमें पहले एक फिल्म देखने को मिलेगा, मतलब देखना पड़ेगा, उसके बाद वो फिल्म समझ, समझना मतलब समझ पाएंगे। क्या ऐसा भी होता है क्या? हाँ, ऊपर से KALKI 2898 AD movie का प्रमोशन स्टार्ट नहीं हुआ है। मैं सोच रहा था कि आज के डेट में हमें आ, शायद कोई ऑफिशियल अपडेट देखने को मिल जाएगा, क्योंकि मतलब टाइम हो गया है और आंध्र मतलब वहाँ पे आंध्र प्रदेश में इलेक्शन वगैरह भी ख़त्म हो चुका है, तो माहौल अभी ठंडा हो चुका है, तो इन लोगों का प्रमोशन जो है शुरू हो जाएगा, जिस तरह का अपडेट आ रही थी कि जल्द, बहुत ही जल्द प्रमोशन स्टार्ट हो जाएगा बोल करके। प्रमोशन तो स्टार्ट नहीं हो रहा है ऑफिशियली, लेकिन अनऑफिशियल तरीके से ऐसी ऐसे अपडेट आ रहे हैं ना भाई, दिमाग को घुमा दे रहा है। क्या हो रहा है क्या नहीं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है भाई।
इसको एकदम से सच मान करके मत चलिएगा, क्योंकि बिलीव करना थोड़ा सा मुश्किल हो जा रहा है कि भाई चार चार एपिसोड 20 से 25 मिनट तक का एक एनिमेटेड प्रीलोड हमें पहले देखने को मिलेगा, उसके बाद हम फिल्म को समझ पाएंगे ये किस तरह का लॉजिक है, क्या है, कुछ समझ में नहीं आ रहा। लेकिन जब ओटीटी प्लेटफॉर्म की बात आती है तो कुछ तो ऐसा है, मतलब चार चार एपिसोड बीस बीस से पच्चीस मिनट ऐसा नहीं होने से भी कुछ तो ऐसा है जो कि आधे घंटे या फिर एक घंटे तक का कुछ ड्यूरेशन वाला कुछ हो भी सकता है, क्या पता, पता नहीं, कुछ तो होगा। देखते हैं ये एनिमेटेड प्रीलोड का क्या चक्कर है। और बोला जा रहा है कि इसी मंथ, ओके, इसी मंथ मई के आखिरी चरण तक ये एनिमेटेड प्रीलोड जो है वो रिलीज होने वाली है। ओके, रिलीज होने वाली है। गाइस सच बताऊं तो इसे लेकर के, ओके, आपके मन में जरूर ये आ रहा होगा कि इसे लेकर के मैं एक्साइटेड हूं कि नहीं। सच बताऊं तो मैं शॉक्ड में हूं, <laughs> थ्रिल हूं, एक्साइटेड नहीं, ओके, थ्रिल हूं एकदम से कि क्या है जो संदर्भ जो कहते हैं, मतलब फिल्म देखने से पहले हमें जो देखने को मिलेगा उसमें क्या है ऐसा जो चार चार एपिसोड ये लोग बना रहे हैं 20 से 25 मिनट तक का, और वो 20 से 25 मिनट की चार चार एपिसोड देखने के बाद, मतलब एक फिल्म, एक वेब सीरीज देखने के बाद हमें वो फिल्म को समझ में आएगा अच्छी तरह से, वो फिल्म की कहानी के साथ आगे जा पाएंगे। ऐसा क्या प्लॉट है इन लोगों का, किस तरह की कहानी है, कहां से क्या फंसाने वाले हैं ये लोग। ओके, जितना हमें पता है कि कल्कि अवतार के ऊपर फिल्म है, कली और कल्कि की लड़ाई होगी, अश्वत्थामा के अश्वत्थामा के साथ कल्कि अवतार के मीटअप होगा, महाभारत तक जाएंगे, ये सारी चीजें हमें पता है। और साईफाई मूवी है, सुपर हीरो वाली फिल्म है, तो इन सारी चीजों को लेकर के ऐसी किस तरह की कहानी है, किस तरह की प्लॉट है जिसके लिए हमें इतनी बड़ी वेब सीरीज देखनी पड़ेगी। मतलब ये मतलब 20 से 25 मिनट तक का एक एपिसोड और चार चार एपिसोड, मतलब क्या यार <laughs> गजब लग रहा है। देखते हैं ऑफिशियल अपडेट की हम इंतजार करते हैं दोस्त, एकदम से मान करके मत चलिएगा इसे। जो मेरे पास आया एकदम से मैं भी ये हो गया टाइम्स ऑफ इंडिया में जो आया एकदम से एक्सक्लूसिवली बोल करके, इस वजह से मैं आपको शेयर कर दिया। देखते हैं क्या हो रहा है आगे।